दो चम्मच बेसन में ये दो इंग्रीडियन्ट मिला के लगा लीजेगा ये एक ही बार में आपकी स्किन को पार्लर लाइक ग्लो देगा फेस पे जितना भी काला पन है दाग धब्बे है या फिर आपकी स्किन सैगी होने लगी है लटकने लगी है इन सारी प्रॉब्लम्स को क सबसे बड़ी बात इसके मल्टिपल स्टेप्स भी नहीं है जी हा आपको तीन-चारि स्टेप्स बिल्कुल भी फॉलो करने सिर्फ दो इस टेफ्स फॉलो करने और आप की स्किन की चमक देखे लोग आपको नोटिस करेंगे और पूछेंगे कि स्किन पर कौन सा पेशियल कराया है हमें भी बताओ तो ज्यादा बाते नहीं करेंगे चलिए देख लेते हैं रेमिडी क्या है कैसे प्रिपैर करनी है देल इसको अपलाई करने का सही तरीका क्या है बट आगे बढ़ने से पहले आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट अगर अभी तक आपने अलू अमाया स्किन केर को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा बगल मो जो बेल आइकोन को भी जरूर प्रेस कर लिजेगा ताकि जो भी मैं नए वीडियो अप्लोड करूँ उनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके तो दोस्तों आज के फेशियल का मास्टर इंग्रीडियन्ट होने वाला है बेसन यह मैं नेरे यू टूटेबल इस्पून बिकॉज मैं सिर्फ फेश के लिए बना रही हूँ आप इसको पूरी बॉड़ी के लिए मिन्स जो भी इससे आपके काले पड़ गए हाथ पैर या नेक उसे इसाब से आप इसकी क्वाइंटिटी बढ़ा या घटा सकते हैं एक ही बार में यह आपकी स्किन के काले पन को टै इतना ही नहीं इन दिनों जो फेश पे एक्सेस ओईल की प्रॉब्लम है हमेशा ओएल इसकीन से निकलता रहता है जिससे पसीना भी बहुत जादा आता है उस प्रॉब्लम को भी क्योर कर सकता है बेसन बेसन फेश के दाग धबे भी रिमूव करता है साथ ही आपके एजिंग साइन डिले करने का काम भी बखू भी करता है अब मैं इसमें आड़ करें तकरीबन वन फोर्थ टेबल स्पून हल्दी यानि टर्मरिक देखिए मैंने यहां पर वाइल टर्मरिक यानि कस्तूरी हल्दी का इस्तेमाल किया है इसलिए मैंने इतनी क्वांटिटी में इसको आड़ करने वाले हो तो आपको वन पिंच से जादा बिल्कुल भी नहीं लेनी है विकॉज उसमें अड़िक कलर होता है आपके चहरे पे रंग छोड़ देगी फिर आप एकदम बीमार जैसे दिखोगे है ना हल्दी एंटी बेक्टीरियल होती है सबसे पहले तो आपके फे इसका इस्तेमाल होता रहा है आज भी साधी व्याह में दूला दूलन को बेशन और हल्दी का पेष्ट लगाया जाता है यह आपकी स्किन को तुरंत निखार देता है साथ ही साथ आपके फेस तैनिंग है काला पन है उसको रिमूव करके आपकी स्किन को एकदम से चिकना बन सकती है बहुत ज़्यदा फ्रेस नजराती है फ्रेंग्स अब मैं इसमें एड करने वाली हूँ तकरीबन आधा चमच एलोवेरा जेल आपके पास फ्रेस एलोवेरा जेल है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं इसमें हमने हल्दी और बेसंदू ऐसे इंग्रीडियेंट जो आपकी स्किन को बहुत बढ़िया से फ्लॉलेस तो बनाते हैं लेकिन आपकी स्किन को थोड़ा सा ड्राइ जरूर कर देते हैं तो अगर आप इसमें थोड़ा सा एलोवेरा जेल आड कर लोगे तो आपकी स्किन पर बिल्कुल भी ड्राइनेस नहीं आएगी आपकी स्किन को deep hydration देगा aloe vera आपकी skin को light and brighten भी करता है अगर tanning की वज़े से आपका रंग बहुत जदा काला पड़ गया है या आपको sunburn ही क्यों ना हो गया हो aloe vera gel उसको remove करने की capacity भी रखता है साथी साथी आपकी aging sign delay करने का काम भी करता है तो अगर आप 30 प्लस ओर आपकी skin धीरे धीरे lose होना start हो गई है तो आज से ही इस remedy का इस्तिमाल आपको सुरू कर देना है अब हो अपनी skin को bleach करने के लिए इसमें add करेंगे कोई भी vitamin C का सुरूत तो मैं यहाँ पे 8 से 10 drops add कर रही हूँ lemon juice यानि अगर आपको यह suit नहीं करता है तो आप इसकी जगे पे tomato juice भी add कर सकते है उसमें भी vitamin C बहुत अच्छी मात्रा में होता है जैसा मैंने बताया नीमू आपकी skin को bleach कर देता है जी हाँ आपका face तुरंत चमक जाता है नीमू face के dark धबों भी काम करता है साथ ही excess oil को भी remove करने का काम करता है नीमू आपके aging sign भी delay करता है इतना ही नहीं आपके face पे बहुत ज़्यदा tanning जमा है या फिर pigmentation जैसी problem ही क्यों नहों नीमू उनको भी cure कर देता है अब मैं इसमें add कर रही हूँ तकरीबन 4-5 tablespoon कच्चा दूद देखे उतना दूद आपको add करना है कि हमारा एक smooth सा paste बन जाए दूद आपकी skin को baby soft बना देता है इसके इस्तेमाल के बाद आपनी skin को touch करके देखेगा क्या बढ़िया feeling आने वाली है दूद आपकी skin को bleach भी करता है इतना ही नहीं आपकी skin को बिना oiliness दिये बहुत अच्छी तरह से hydrate भी करता है इन सारे ingredients को हमको अच्छी तरह से कर लेना है mix मैंने इसमें दूद थोड़ा ज़्यादा दाल दिया था इसलिए basin की quantity मैंने बाद में थोड़ी सी बढ़ाई थी तो उसी साब से आपको बढ़िया सा paste बनाना है अगर paste बहुत ज़दा थिक लग रहा है तो आप दूद थोड़ा सा मिला लीजे बहुत ज़दा थिन लग रहा है तो बेसन थोड़ा सा और एट कर सकते हैं अच्छी तरह से मिला के हमारा इस तरह का paste बनके हो जाएगा तयार मेरा चहरा बिल्कुल साफ है मैंने सिर्फ लिप्टिक लगाई है कोई भी बेस मैं अपलाई करके आपके साथ वीडियो शेर नहीं करती हूँ देन करना क्या है अच्छी तरह से पैक को अपलाई कर लेना है नेक को अवोइट बिल्कुल मत करीगा नहीं तो आपका चहरा ज्यादा चमकेगा और निक बहुत ज़दा डल दिखेगी फ्रेंट्स ये रेमिडी बॉइ गर्ल कोई भी लगा सकते हैं आप तीनेजर हो तो भी इसका इसका इस्तेमाल कर सकते हो बहुत बहतरीन आपको रिजर्ट मिलने वाले हैं आपको इतना याद रखना है कि जो भी इंग्रीडियंट मैंने इसमें इस्तेमाल किये हैं वो आपको सूट करने चाहिए पैक अच्छी तरह से अपलाई करने के बाद आपको तकरीबन 8-10 मिनट तक इसको इसी तरह से फेस पे लगे रहने देना है अगर आपकी स्किन एकसेस ओयली है तो आप इसको 15 मिनट तक भी फेस पे लगा के रख सकते हैं मेंस इसको पूरी तरह से सुखाना नहीं है और इन दिनों जो वैदर है आप 15 मिनट भी लगाओगे तो भी आपका पैक पूरी तरह से नहीं सूखेगा तो मैं आपसे मिलती हूँ 10 मिनट के बाद तो फ्रेंट्स आप देख सकते हैं 10 से 12 मिनट मैंने फेस पैक लगाया लेकिन ये बहुत हलका सा सूखा है ज्यादा सूखा भी नहीं है लेकिन बहुत लंबे टाइम तक मैं इसको नहीं लगाने वाली हूँ अब चलिए देख लेते हैं इसको हटाना कैसे देखे आपको डारेक्ट फेस वास नहीं करना है पैक लगाने के बाद हमारे स्किन पर जो टैनिंग है या डेट सेल्स हैं या ब्लेक हैट्स वाइट्स हैं वो धीले हो जाते हैं जब आप इसको रब करके निकालोगे मीन्स पैक को आपको हलका रब करके निकालना है इसके लिए आप कॉटन हैंकी का इस्तेमाल कर सकते हैं घीला करके देन हलका रब करते हुए आप निकालेंगे तो ये जो टैनिंग धीली हो गई थी या फिर black hair, white hair ठीले हो चुके थे वो पूरी तरह से निकल जाएंगे और एक ही application में आपकी skin एकदम से glowing बनने वाली है तो दोस्तों मैंने face wash कर लिया, skin एकदम clean है मैंने कोई makeup नहीं लगाया, कोई base नहीं लगाया और आप skin का glow देख सकते हैं यह कोई camera trick नहीं और जैसा मैंने बताया कोई makeup नहीं है आपको भरोसा नहीं, आप जब यह remedy अपलाई करके देखोगे रिजर्व देखके आप खुद चौक जाओगे So friends, एक ही बार में हमारी skin बड़ी ऐसे चमक चुकी है tanning remove हो चुकी है, dead cells remove हो चुके है लगातार में इस week में 3-4 बार भी अगर आप इसका इस्तिमाल कर लोगे तो face पे जो काले दाग धब्बे हैं या aging sign आने लगे हैं वो भी delay होना इस्टार्ट हो जाएंगे लेकिन अगर आपका चेहरा बिल्कुल clean है, चेहरे पे कोई दाग धब्बे नहीं है या फिर आपकी स्किन पे अभी aging sign आना इस्टार्ट नहीं हुए है तो आप week में सिर्फ एक बर इसका application करिए आपको किसी दूसरी remedy की तरफ जाने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी then करना क्या है? हमको ऐसे ही अपनी स्किन को नहीं छोड़ना है इसकिन को बड़ी आसा moisturization देना बहुत जरूरी है चाहें आपकी स्किन का type कुछ भी हो इसके लिए आप अपना favorite moisturizer लगा सकते हैं या फिर आप aloe vera gel का भी इस्तेमाल कर सकते हैं मैं यहाँ पे aloe vera gel apply कर रही हूँ लगाने के बाद हलका सा मसाल दे दीजिए तो जी हमारी skin हमारा face party ready हो चुका है आपको करना क्या है बस हलका सा makeup लगाना है जहां भी आप जाओगे आप ही आप नजर आओगे लोग आप से पूछने वाले हैं कि भाई कौन सा treatment ले रहे हो हमें क्यों नहीं बता रहे हो हमें बताओ तो आप जरूर मेरे चैनल का नाम बता दीजिएगा नहीं तो आप इस वीडियो को उनके साथ शैर कर दीजिएगा ताकि वो भी इसका फायदा उठा सके So friends, उमेद करती हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा helpful लगा होगा तो जाते जाते फिर से रिक्वेस्ट करूँगी प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा वीडियो को लाइक दिये भीना बिल्कुल मत जाईएगा मैं आपसे मिलूँगी अगले वीडियो में अपना खूब सारा ख्याल रखिएगा thanks for watching bye bye